नमस्कार आव वीडियो छे साइन्स क्लास 10 चेप्टर 10 पार्ट वन आपड़े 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 नौ चेप्टर प्रक्राण 10 छे ही सरू करिये चेनू नाम छे प्रकास परावर्तन अने वक्रिपवन चेप्टर सरू करिये पेलडा थोड़ी वात करिये आ चेप्टर ना टोटल वैटे जथे टोटल मार्क्स चे बोर्ड नी एक्जामनी अंदर 6 मार्क्स चेनी अंदर एक प्रस्ण ओई छे एक मार्क्स नू एक प्रस्ण चे बे मार्क्स नू अने एक प्रस्ण चे त्राण मार्क्स नू एटले यहां तमे नंबर वग्वेस्चन विचारी सको त्राण चे पाठ माथी पुछाएवा अने टोटल मार्क्स अपड़ने चे छो मार्क्स फरी पचु एक प्रस्ण एक मार्क नू एक प्रस्ण बे मार्क्स नू अने एक प्रस्ण त्रण मार्क्स नू एटले पाठ ना टोटल मार्क्स छे छ अने पाठ माथी पुछाता प्रस्णों नी संख्या छे त्रण अवे पाठनी सरुवात करिये पाठनू नाम चेना बद्धा सब्द बराबर समझे जो जो प्रकास परावर्तन अने वक्री भवन तम्हें अतियार सुधी जे अभ्यास कई रो एनी अंदर क्याक ने क्याक आ नाम विशेनों उलेक तमारे आविज गियो छे अहीं आपणे खाली बात करिवे होई के प्रकास एटले सु तो आपणे एव कई सकिये के आखमा समेदना उपजाओता विद्यूत चुम्बकिय वी किरण एने प्रकास केवा मावे छे प्रकास नी व्याख्या पुछाती होई छे प्रकास नी व्याख्या आपो तो तमे एव कई सको के आखमा समेदना उपजाओता विद्यूत चुम्बकिय वी किरण ने प्रकास केवा मावे छे प्रकास ज्यारे एक पारदर्शक माधियम होई एमाथी बीजा पारदर्शक माधियम होई माधियम मा जतो होई एटले के माधियम एक माधियम बेनी अंदर प्रकास गती करतो होई त्यारे ए मूर दिसा थी विचलित थाए आप्रकास ना किरणो मार्ग छे आपड़े बद्धी जुवस्तु विचे पाठ नी अंदर डीटेल समझवानू छे प्रकास विचे नूँ प्रकास नूँ स्वरूप प्रकास नूँ परावर्ता नेटले सु एना नियम मूँ विचे नी वाद करसी येने आधारीत गणी बद्धी व्याख्याओ दाखलाओ येनी वत विचे नी वाद करसी बिजमा प्रकास ना वक्रिभवन विचे नी वाद पन डीटेल मा अपणने चेप्टर मा पेली छे आपणे आपणी NCIT नी स्टैटरजी प्रमाणे दरेके दरेक लिटीन वभियास करता जहिए जोहिया इया बुक मा आपेलू छे प्रमाणे विच्वमा आपणी आसपास रहेली अनात प्रकार नी वस्तुओ आपणे जोहिये छिए जोके अंधारा ओर्डा मा आपणने कईपण जुहा माटे असमर्थ छिए तुकमा आपणी आजी बाजुनी रहेली वस्तुओ तमे जोहि सको छो आराम थी जहारे प्रकास होई तो तमे बदी वस्तुओ जोहि सको छो बढन अंधारा ओर्डा मा आपने कईपन जुखा माटे अ समर्थ छह एटले के आपडने अंधारा ओर्डा नी अंदर जोह शका तु नथी ओरडा ने प्रकासित करता तेमा रहेली वस्तुव द्रस्य मान थाई छे एक वधी वस्तुव आपडने देखाई छे द्रस्य मान थाई छे एक क्वेस्टन पुछी सकाई या थी जो जो सानाथी वस्तुव द्रस्य मान थाई छे एटले आपणने वस्तु देखाई छे केवी रितना एनो जवाब एना पच्छीनी लीटियोंनी अंदर जापेलो छे तमें सिधी रिते पड़े नो जवाब वीचारी सको डाइरेक्ली पन प्रकास आजु बाजु में होई तो एने कारणे आपणने वस्तु देखाई छे अंधर आवड़ा में वस्तु जोहा माटे ने तकलिप पड़े छे वीजु प्रकास कोई वस्तु उपर पड़े आने परावर्तित थतो होई तो परावर्तित प्रकास ने करने आपणे ये वस्तुओ जोही सक्ये छिए जोही एमा दिवस्त दरम्यान सुर्यानों प्रकास आपणे वस्तुओने जोह माटे मदद रूप थाई छे एला सुर्या प्रकास नी मदद थी आपणे जोही सक्ये छिए वस्तु तेनी पर पड़ता प्रकास ने परावर्तित करे छे कोई पन वस्तु उपर प्रकास आवे आपात थाई औने प्रकास नू परावर्तन थाई छे आ परावर्तित प्रकास जारे आपनी आख द्वारा प्राप्त थाई छे त्यारे आपणने वस्तु देखावा सकति मान बनावे छे एटले के कुई वस्तु उपर प्रकास ना किर्णों पड़े छे एनुं परावर्त न थाए और परावर्तत किर्णों आपनी आंख नी अंधर प्रवेशे जिन्या कार्णे आखना अंदर रहेलो पड़ दो एटले के रेटी ना उपर प्रती बीम रचाई प्रती बीम नी प्रोसेस थती होई छे मानाव मगज मानेने कार्णे आपड़े वस्तुओ जोई सकिये छे कार्ण के प्रकास तेमाथी पसार थाई सके छे एटले के एक पार दर्शक माधियम थिऊ प्रकास साथे अनेक सामान्य तथा अदभूद घटनाओ संकडायल छे एटले के प्रकास नी हारे घणिबदी घटनाओ संकडायली छे छेमके अरिशाओ द्वारा प्रती बीम नी रचना अरिशाना प्रकार विशे पन आपड़े डीप पढ़णवानु छे पन रोज बरोज मा आपड़े समतल अरिशानों उप्योग करिये छे आपड़े माथू ओड़िये छे ड्रेसिंग करिये छे आ बदी जवस्तु आपड़े अरिशानी सामे उभारईने करिये छे एटले के अरिशानी अंदर आपड़े प्रती बीम रचातु होई आने इने करने आपड़े बराबर जोई सकिये छे आपड़ी जातने तारा ओनु टम्टमू मेग धनुस्यना सुंदर रंगो माध्यम द्वारा प्रकासनु वाकू वड़ू वगेरे प्रकासना गुणधर्मन अब्यास आपड़ने ते समझवामा मदद रूप थसे अलग अलग प्रकासिया घटना ओछे ताराओ केवी रितना टम्तमता होई मेग धनुस्य तमे जोहेलू चे सूरिया जहरे आपड़ी पीठ नी पाचड़ो यहने सामेनी साइड स्वच्छ आकास होई त्यारे वर्सादी रूतु माँ आपड़ने जोहा मड़े चे चानी वाली पीनारा प्रमाणे रंगोनु अदभूत चित्र छे रचातु ओई छे ए मेग धनुस्य विशे तमने ख्याल छे माध्यम द्वारा प्रकास नुँ वाकू वड़ू एटले तमे नाना स्टांडर्ड नी अंदर भणी गिया छोलू का काच्छ नो प्यालो होई पाणी भरेलो नेनी अंदर पेंसिल आपड़े राखिया छे तो पाणी भरेलो जे धार छे एनी पासे पेंसिल थोड़ी वाकी वड़ेली देखाई छे इप्रकास ना वाका वड़वानी घटना एटले के वक्रिभवनी घटना आब दा गुणदर्म नो अभ्यास अपनने समझवामा मदद दुरूप्थ छे अपनी आसपस बंती सामान्य प्रकास ये घटनाओना अवलो कन पर थी आपने तारन काडी सक प्रकास सुरेखामा गती करतो लागे छे आबर आबर अगत्यनु छे प्रकास सुरेखामा गती करतो लागे एटले के प्रकास सिधीरेखामा गती करतो होई कोई नानू प्रकास उध्गम स्थान ओ पारदर्सक वस्तूनू तिक्सन प्रतिभीम बनावे छे अपड़े ए ये तिक्सन प्रतिभीम सामानी रिते अप पढछाया तरीके जोई चीए एटले एना उपर्थी कई सको कि प्रकास से ही सुरेख मार्ग मां गती करे छे आत अथिय प्रकास ना सुरेख पत ने प्रदर्शित करे छे एटले एव उपर्थी कई सकाई कि प्रकास सुरेख मार्गे गती करे छे जेने सामान्य रिते प्रकास ना कीरण तरीके दर्सावाई छे एटले प्रकास सास्त्रानी अंदर प्रकास सूरेख पथ पर गती करे छे अन्य जेने आपने सामान्य रिते कीरण वड़े दर्सावाम आवे छे अवे थोड़ी वधारानी माहीती आ एक सूरेख पत्थ छे प्रकासनों इस सूरेख पत्थने कीरण बड़े दर्साईवा पण जो एक करता वधारे किरणों भीगा होई तो एक करता वधारे किरणों भीगा होई एने केवाम आवे छे किरण पूंज એટले કિરણોનો સમું એને કિવાય કિરણ પૂજ केरेग्राफ मा थी तमने कोई प्रस्न पुछी सकाई यवा छे नहीं माहित यो निवाद छे बद्दी पाण आ वधु जानवा जेवु छे एनी अंदर थी प्रस्न पुछी सकाई बराबर जो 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 प्रकास ना पथ मा राखेल ओ पारदर्सक वस्तु खूब नानी बने तो प्रकास सुरेख पथ पर गती करवाने बदले तेनी धार पासे थी वाको वड़े छे आ घटनाने प्रकास नू वीवर्तन कहे छे प्रकास नू वीवर्तन एटले सु तो तमें कही सको ओ पारदर्सक वस्तु खूब नानी बने तो प्रकास सुरेख पथ पर गती करवाने बदले एनी धार पासे थी थी थोड़ो वाको वड़े छे आ घटनाने केवा मावे छे प्रकास नू वीवर्तन तमने वीवर्तन वीशे थोड़ो चित्र द्वारा समझाओ अईया ब्लेड ना चित्र नी अंदर तमें जोई सको छो आ पाछर नी साइट प्रकास होई तो ओ पारदर्सक वस्तु खे एमा थी बार ना थी आउतो पन जिहां थी प्रकास ने आउवा माटे नी जगिया छे ए तमने प्रकासित भाग छे जोवा मर से एटले के आ ब्लेड ना आबदा भाग छे अईया थी ना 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 भाग छे आबदा भाग माथी प्रकास बार आउतो देखाई छे आ प्रकास ना वीवर्तन नी घटना नू उदाहरण छे अवे बिजू साव सिंपल स्टेप मा समझ व वधारे अभ्यास तमारे अग्यार साइंस नी अंदर बार साइंस मा एनी अंदर आउसे बदो अभ्यास पणा समतल तरंगो कोई सलीटू पर आपात थाए तो आ अडचण नी धार पासे थी प्रकास ना तरंगो आम वाका वड़ी जाई छे आ प्रकास ना तरंगो वाका आस्थिति मा कीरण प्रकास सास्त्र जेमा रेखिय पथ विचारधारा मुझब कीरणों उप्योग करवा मावे छे ते निस्फड जाई छे विवर्तन जेवी घटना समझाव माटे प्रकास ने तरंग स्वरुप मा मानवा मावे छे चेनो विश्त्रूत अभ्यास्त में आगड़ना धुरण मा करशो विश्मी सदीना प्रारंभ मा फरिथी ते स्पस्ट थाई चुक्यो हतु के प्रकास नी द्रविय साथे नी अंतर क्रियाना अभ्यास मा प्रकास नो तरंग सिद्धांत परियाप्त न थी स्वरू आत्पाईवतु प्रकास ना जे सुरेख रेखिय पत्री विचारधारा न उप्योग तो ते निस फड़ गियो पछी आयू प्रकास नू तरंग स्वरू हवेनी वाद करेचे प्रकास नी द्रविय साथे नी अंतर क्रिया तरंग सिद्धांत परियाप्त न थी तथा प्रकास खणीवार कणों ना प्रवाहस्वरूपे वर्ते छे बराबर जोजो हवे प्रकास चेही कणों ना प्रवाहस्वरूपे वर्ते प्रकास नी साची प्रकृती विशे मतमतांत रो केटला वर्षो सुधी चालता रहा जिया सुधी प्रकास नो आधुनिक कोंटम सिधान्त एटले के कोंटम यंत्र सास्त्र वाड़ी वाच्छे अत्यंत सुक्षम स्वरूपोनी अस्तित्वमा नो आवियो के जहमा प्रकास ने नोतो तरंग मानवाम आवे छे के नोतो कौन आवासी धन्त मां प्रकास ना कॉन सबन्दीत गुंधरम तथ तरंग प्रकृती वचे समन्वाई साध्वमा आवियो एटले के गणिवधी वखद प्रकास से कॉन स्वरूपे वर्ते शे उश्विकारवमा आवियो गणिवधी वखत प्रकास से इतरंग स्वरूपे स्विकारव मावियू एमनी वच्चे ना समन्वई विशे निवाद छे पन ए बदू अतियारे तमारा लेवल थी घणुबुदू आगडवई जसे आपने बाद करिये प्रकास नी द्रविय साथे नी आंतर करिया तमें आउँ समझी सको या धरोके कोई एक पदार्थ छे अथ तो कोई एक धातू नी सपाटी छे और इना उपर प्रकास या आवे छे आ इलेक्ट्रोन छे धातू नी सपाटी उपर तो उर्जा मेडवी इलेक्ट्रोन बार निकडेशे अने काण ना प्रवास्वरूपे वर्ते एवु कई सकाई एटले के काणों छेई प्रवास्वरूपे वर्ते छे अगर जुए आ पेरेग्राफ माथी तमने पुछा एवु प्रकासना विवर्तननी व्याख्या अलग-अल प्रकासना प्रावर्तन अने वक्री भवन नी गत्नानों अभ्यास प्रकासनी सूरेक पत पर घतीनी मदत्ति करीशू एले प्रावर्तन वक्री भवन आपने जे समझवानूँ छे प्रकास सूरेक हमार के गती करे छे एने आनुरुप बदिवात समझवानी छे आ मुडबूत ख्यालो आपणने कुद्रत मा बंती केटलिक प्रकासिय गटनाओना अभ्यास क्रम मां सोरी अभ्यास मां मदद रूप थसे आ प्रक्रण मां अपने गोडिय अरीसाव द्वारा प्रकासना परावर वक्रिपवन वास्तविक जीवन मां क्या-क्या एनो उप्योग थाई छे एना विशेनी बदी बाद करवाना छे या आ चेप्टर ने अंदर जोई आपड़ो पेल्लो टोपिक प्रकासनु परावर्तन अमना आपने बाद करी गया कोई समपूर्ण पोलीस करेली के चड़कती सपाटी होई इस पाटी उपर थी प्रकासना किर्णो अथडाई अथडाई अने चोकस दिशा मां पाचाफरता होई अथवा तो अथडाई ने पाचाफरवानी गटना छे इने केवाम आवे छे प्रकासनु परावर्तन अपड़े व्याक्या जुए समपूर्ण पोलीस करेली सपाटी चेमके अरी शो तेना पर पढ़ता मुट्टा भागना प्रकासनु परावर्तन करेती होई तो येनाव परावता प्रकासनु परावर्तन करेती परावर्तन्ना नियमों आगला दुरुन माविग्या छे प्रकास ना परावर्तन्ना नियमों विशे पहले थी जजार नोछो चालो आ नियमों याद करी लइए अत्यारे प्रकास्ना परावर्तना नियमों वाद करिये पेलला एक आकरूती बरावर्तमें ध्यांती जोईलो अहिया आकरूती मा कोई एक सपाटी छे आ सपाटी ये हुँ बराबर कोई एक लंब दोरी लव छुँ अहिया सपाटी ने दोरी लंब छे लंब पासे कोई एक बिंदु छे इँ बिंदु नु नाम अपड़ा अप्ये छिये आपाट बिंदू अवे आ आपात बिंदु ये परावर्तक सपाटी ने दोरेलो लंब छे अईया अवे दारोके कोई वस्तु अईया छे औने इ वस्तु माथी प्रकास ना किर्णु आवे छे तो प्रकास ना किर्णु आवे छे आपात बिंदु पासे वस्तु माथी आउता प्रकास ना किरणों ना मार्ग ने अथवातो प्रकास ना किरण ने आपणे केसी आपात किरण ओ पासे किरण आपात थाई अथडाई ने आम पाचु फेकाई छे एने आपणे केसी परावर्तित किरण एटले क्यातियार आपणी पसे चार वस्तु थाई, एक वाद कहीरी आपणे आपात बिंदु, आपात बिंदु ये दोरेलो लंब, एक वाद कहीरी आपणे आपात किरण, और बिजी वाद छे, परावर्तित किरण हुँ तमने बराबर एक बे व्याख्याविसे निवाद करू, आपात कोण खरेखर कोने केवाई, और परावर्तन कोण कोने केवाम आवे, तम्हें आकरूति बराबर द्यान थी जोजो, आपात बिंदु ये, सपाटिने दोरेला लंब साथे, एटले कि आपात बिंदु छे, आईया सपाटिने दोरेला लंब छे, आपात कीरण जे खुण बनावे, एक खुणोंने केवाम आवे, आपात कोण, फरिती व्याख्या बोलू छू, आपात बिंदु ये, परावर्तक सपाटिने दोरेला लंब साथे, आपात कीरण जे खुणों बनावे, एक कोणने केवा अपात कोण तमें परावर्तन कोणनी व्याख्या जाते बनावी सको जो जो बराबर तमार या बदा भीगा करवा नाचे हुँ हमना बोलतो नथी तमें पेल्लू स्टेपा लई सक्षो बिजू स्टेपा त्रिजू स्टेपा आकीरण छे अने अहिया जे खुणों बनावे इने केवाए परावर्तन कोण हवे हुँ व्याख्या नाश्वरूक मा बुलूँछू तमें सामबड जो बराबर जो तमें आउँ विचारेलू असे तो तमारी व्याख्या बराबर साची आपात बिंदु ये है परावर्तक सपाटीने दोरेला लंब साथे परावर्तित कीरण जे खुणों बनावे इने केवा मावे परावर्तन कोण फरीपाचू आपात बिंदु ये परावर्तक सपाटीने दोरेला लंब साथे आप परावर्तित कीरण जे खुणों बनावे एक खुणा ने केवाई परावर्तन कोण अपने परावर्तन ना नियमों याद करी लईए पेलो नियम एवो छे हमेशा आपात कोण अने परावर्तन कोण समान होई पाछू आपाद कोण एकले लंब साथे बनतो खुणों छे परावर्तन कोण पन लंब साथे बनतो खुणों छे खुणाओ बदा लंब साथे बनता खुणाओ तमारे विचारवानू छे पेलोनियम आपाद कोण औने परावर्तन कोण हम्मेशा समान होई येनों मतलबें के जो आपात कोण 30 डिग्री होए तो परावर्तन कोण 30 डिग्री थाए येटले आपनों परावर्तन नो पेलोनियम, हवे बिजोनियम, आपात किरण, परावर्तित किरण अन्ने सपाटी ने दोरेलो लंब आ त्रोने एकज सम्तलमा होए आने के वम आवे परावर्तन नो बिजोनियम, बने नियम साव सरण, फरीपाचा रिपीट करी लेए आपात कोण अन्ने परावर्तन कोण हम्मेशा समानज होए बिजोनियम आपात किरण, आपात बिंदु ये सपाटी ने दोरेलो लंब अन्य परावर्तित कीरण त्रणी हमेशा एकज सम्तलनी अंदर होए जो जो उन्य तमने एक क्वेस्चन एगो कुछ जो जो कीरण बराबराम लंब रूपे आउतु होए तो आपात कोण केटलो तमें बराबर विचारीलो आपात कोण केटलो थसे जो तमारो जवाब एव होई के आपात कोण सुन्य तो तमारो जवाब साचो कारण के कीरण बराबर लंब रूपे आवे छे तो एन्हें लंब साथे बनावेलो खुनो केटलो जीरो एतले आपात कोण थसे सुन्य एतले हुँ आम लखुचु खुणो I is equal to 0 तो आपण में पेलो नियम याद करो आपात कोण ने परावर्तन कोण केवा होई समाण येनों मतलब येम कि आपात कोण 0 होई तो परावर्तन कोण ही 0 येटले जो किरण सपाटी ने लंब रूपे आपात थाए येटले के लंब साथे खुणो 0 होई तो एनुँ परावर्तन पन एज दिशा मपाचू थाए एटला आप परावर्तित किरणने दिशा आपात किरणने दिशा जोहे आगड आपड़ी टेक्सबुक प्रमाणे आपड़ी स्टेटर जी प्रमाण आगड़ वदिये दरेक दरेक लाइन छे यापड़ी वाची ये जोता जे ये प्रमाणे तमे प्रकास ना परावर्तनना नियम हो विशे पहले थी जो जाणों छे ये चालो आ नियम याद करी लए बदी वाद करी गया छे आपड़ी फटाफट जोईले आपात कोण औने परावर्तन कोण समान होई छे बिजी वाद आपात कीरण सपाटी ने दोरेलो लम औने परावर्तित कीरण 3 एक समतल मा होई छे बराबर नियमों याद राखीले जो परावर्तन ना आ नियमों गोडिये सपाटी सहीत बधाज प्रकारनी परावर्तक सपाटी माटे लागू पड़ी सकाई छे एटले के आ नियमों गोडिये सपाटी सहीत बधाज प्रकारनी परावर्तक सपाटी माटे लागू पड़ी नियम जाडवामा तमारे ध्याने राखवानूँछे अपात कुण होए एने अनुरूप परावर्तन कुण होए तमे सम्तल अरिसा वडे रचाता प्रतीबीम थी परीचित छो एटले सम्तल अरिसा वडा प्रतीबीम नी वाद करेली छे अवे या थी तमने अगत्यनों प्रस्ण चे सम्तल अरिशाना प्रति भीमना गुंधर्म जणाओ एवो प्रस्ण पन तमने पुछी सकाई अथवा तो एक प्रस्ण एवो पन पुछी सकाई सम्तल अरीशो एटले सू अने सम्तल अरीशा वड़े रचाता प्रति भीमनी खासिय जणाओ तो पेल्लो तमें जवब आपी सको कि जो अरीशा नी परावर्तक सपाटी सम्तल होई सपाट होई तो एवा अरीशा ने केवाम आवे छे सम्तल अरीशो सम्तल रिशा माटे आपड़े थोड़ी वधारे वाद करिये तमने एहां एटली बदी डीटेल आपेलली नथी परण सवथी पेलली वाद प्रती भीम नी रचना केवी रितना थाए तो के कोई एक वस्तू छे एहां दारोक एहां एक लखेलू छे आ वस्तू छे किरण प्रकास्ष्त्रमा वस्तू प्रकास्ना उदगम तरीके वर्ते एटले पोता नामाथी असंख्य किरणों बार पाड़े आ किरणों परावर्तन औने वक्री भवन पामी कोई जग्या ए भेगा मड़े तो जे बिन्दू ए भेगा मड़े एने पेल्ला बिन्दूनू अथ्वाथ ज्याथी किरण उदपन्थ्याता एमनू प्रती बिमकेवाई एटले के हुँ अहीं आम कई सकू के सपोस तमें एव विचारी लो के आ एक नंबर नू बिन्दू छे अने आ बे नंबर नू बिन्दू छे तो एक नंबर ना बिन्दू माथे प्रकासना किरणों बार निकडा प्रकासना उदगम तरीके वर्ते कोई पन वस्तु तो किरणों 12 निकड़ा माधियम मा परावर्तन वक्री भवन जेवी घटनाओ अनुबवी अनुबवी अनुब जो भेगा थाए तो जियां भेगा थाई छे एने पेला नंबर ना बिंदों नुप्रती भीम केवाई तो जियां भेगा थाई एने जियां थी किरणों निकड़ा होई एनुप्रती भीम केवा मावे प्रती भीम ना बे प्रकार छे एक प्रकार छे वास्तविक प्रती भीम औने बिजो प्रकार छे अभासी प्रती भीम फई, जो किरणो निकडी औने खरेकर भेगा थता हो एक फई वस्तुमा नहीं निकडी, औने खरेकर किरणो कोई जगी बेगा थता हो ने, तो रचातु प्रतिभीम छे यहने वास्तविक प्रतिभीम केवा मावे जो किरणों भेगा न थता होई पन किरणों भेगा थता होई येवो बास थतो होई तो एवा प्रतिभीम ने केवा मावे आभासी प्रतिभीम वास्तविक प्रतिभीम नी लाक्षन इत्ता है छे कि वास्तविक प्रतिभीम हम्मेसा उल्टुज होई अने आभासी प्रतिभीम नी लाक्षन इकता है छे कि आभासी प्रतिभीम हम्मेशा चत्तु होई वास्तविक प्रतिभीम ने तमे पड़दा उपर जीली सको एटले के तमे पड़दा उपर प्रतिभीम मेडव होई तो मेडवी सकाई जहरे आभासी प्रतिभीम ने आपने पड़दा उपर जिली सक्ये नए आतमने वाद थाई वस्तूनु प्रतिभीम केवी रितना रचाई प्रतिभीम ना प्रकारो और प्रतिभीम ने प्रकारनी लाक्सनिक ताई आप बराबर याद राग जो खरेखर भेगा थता होई तो वास्तविक प्रतिविम हम्मे सा केऊ होई उल्टूज वास्तविक प्रतिविमने पड़दा उपर जीली सकाई भेगा थता होई एवो भास थाई तो रचातू प्रतिविम आबासी आबासी प्रतिविम चत्तू होई अने एने पड़दा उपर जिली सकाई नई हवे आपड़ी मूड वात उपर जही आपड़े सम्तल अरीसा वड़े केवी रितना प्रतिबिम रचाई इनी वात धारो काई यां हुँ एव विचारू कि कोई एक सम्तल अरीसो छे अपड़े एने नाम आपड़ी है वस्तू छे वस्तू नी संगना अपड़े ए बी वड़े दर्शाविए दरोका कोई एक वस्तू छे ए बी हवे अमा थी प्रतिबिम मेडवू होई एटले कोई पण चगिया उपर थी अथवा तो वस्तू छे प्रकास ना उदगम तरीके वर्ते एकले हुँ अईया बराबर जोजो ए पासे आपणी वस्तू छे एनो पॉइंटेट भाग छे तीर जेव भाग छे एनू प्रतिबिम मेडवा माटे नो प्रयतन करू तो वस्तू प्रकास ना उदगम तरीके वर्ते पोता ना माथी असेंख्य किरणो बार पाडे तमारे प्रतिबिम मेडवा माटे उच्छा मा उच्छा बे किरणो नी चरूर पडे एटले एवु विचारो के एक किरण ए माथी निकडू अने बराबर अरिशा ने लंब रूपे आपाद थियू तो हवे तमे जानों छो पराबर्तन ना नियम ब्रमाणे जो लंब रूपे आपाद थितू किरण होए तो एनू पराबर्तन थाए पाच्छू एन ए दिसामा एटले आया हुँ धारो के नाम अपू एन एटले आ एन आपाद किरण थियू एन थी ए वाद करु तो ए थसे पराबर्तित किरण हवे बिजू एक किरण ही थी हुँ आम दुरू छू एक कियू आ किरण ने हुँ एक कियू कईदो आ अपाद किरण थियू तीर्दी निशानी दर्यक वक्ते दर्षावी अत्योंत अगत्यानी કાણકે એ કિરણો ની દીસા દરસાવે છે એકલે ત્યાર આપણે કઈસાક એક બે એ ક્યું છેઈ આપાત કિરણ થીં હવે મારે એહ્યાં પરાવરતિત કિરણ દોરું હોઈ તો પરાવરતણના નીયમો પ્રમાણે એહ્યાં જે ખુંને કિરણ છે પરાવરતણ પામ છે એટલે કાહ્યાં જેટલો આપાત કોણા છે એહ્યાં આઈ કઈદો તો એટલા જ ખુંને આમ આગળવતે છે એન એ દીશા હમાં અને આ કિરણ આમ આગળવતે છે તો તમે બંને કિરણો વિશે જોઈ સકો પરાવર ત્યા મને એનું પ્રતિબિમ મળશે એને હું નામા પૂછુ એ ડેસ અને હું એનું પ્રતિબિમ મળું મને એ ડેસ હું એ બી વાડી વસ્તુને ઘણા બધા બિંદુઓ માં વિચારુન બધાજ બિંદુઓ માટે આવા બબે કિરુણો અને છેલે પ્રતિબિમ મેળવ તો જાઓ તો મને A ડેસ B પ્રતિબિમ મળશે એટલે કે આ સમતલ અરિસા વડે પ્રતિબિમ ની રચના કેવી રિતના થાય એના વિશે નિવાત હે આ પ્રતિબિમ ની લાક્ષણ ઇક્તાય વી છે અરી સાથી વસ્તુ છે એને અંતર ને હું યું કેદવ છું કે વસ્તુ અંતર અથ્વા તો વસ્તુ જેટલા અંતર એછે ને એટલા જંતરે પ્રતિબિમ રચાતુ હોઈ એટલે સમતલ અરિશાની પેલી લાક્શણ ઇતાવી કઈ સકાય બાજુઓ ઉલ્ટા એલી હોય એનો અર્થ કરોઓ હોય તું અવુ કઈ સકો આ ત્રણ લાક્શણી તથે બાજુઓ ઉલ્ટા એલ હોય તમે ઘરે દરોજ ઉભાઓ ઉછો મીરની સામે તો તમે મીરણી સામે બરાબર તમારો જમ્ણો હાથ ઉચો કરશો તો મીરણ સાઇટ થી જોસો તો એતમારો ડાબો તો એનો મત્લાબેમ કે મીરરમાં બાજુ ઉલટા એલી છે ફરિથી ત્રણ લાખશણ ઇતાઓ વસ્તુ અંતરને પરાવરતના આ નીયમો ગોડીએ સપાટી સહિત બધાજ પ્રકારની પરાવરતક સપાટી માટે લાગુ પાડી સકાય જોઈગીયાચી આપડે સમતલ અરિસાડ વડે રચાતા પ્રતિબિમ થી પરિચિત છો પ્રતિબિમ ના ગુંધરમ કેવા હોઈ છે એલા પેલી લાક્શણીતા આ ભાસી અને ચતુ બીજુ પ્રતિબિમ વસ્તુ જેવડુ હોઈ છે ત્રિજુ પરા વર્તક સપાટી ગોડીય હોઈ તો કેવી રિતના પ્રતિભિમ રચાય એ આપણે આગળ જોાનું છે અજી એક સામે ધારોકે 2 cm અંતરે કોઈ વસ્તુ રહેલ છે અજ્યાં સંતલ અરિશાની સામે 2 cm અંતરે દારોકે કોઈ એક વચે નું અંતર જણાવો તો તમે કઈ સક્શો વસ્તુ 2 cm અંતરે હોય તો પ્રતિબીમ પર્ત્યાથી 2 cm અંતરે હોવાનુ છે તો વસ્તુ અને પ્રતિબીમ વચ્ચેનું અંતર કેટલુ થે જસે ચાર સેંટિમિટર હોય આપણી પ્રવરુતી 10 પોઈટ એક આપડા નેક્ચ્ટ વિડીઓ ની અંદર આપણે જોઈસી